नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HP Study Hub के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा ThePioneerClasses द्वारा आयोजित HP Forest Guard की जो मॉक टेस्ट सीरीज़ को हमने चलाया है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे आज मॉक टेस्ट 5 को। इसका एक ऑलरेडी लेक्चर हम डिस्कस कर चुके हैं जिसमें हमने इंग्लिश और मैथमेटिक्स सेक्शन को डिस्कस किया। इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा साइंस सेक्शन, उसके बाद हिंदी सेक्शन और जो जीके सेक्शन को इस लेक्चर में आपके सामने डिस्कस किया जाएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अगर आप चाहते हैं इस मॉक टेस्ट की पीडीएफ पाना तो आप हमें दिए गए गिवन व्हाट्सएप नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। और साथ ही अगर आप ThePioneerClasses के जो ऑफलाइन जो इंस्टीट्यूट में आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप इन गिवन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो देखेंगे इस लेक्चर में जो मॉक टेस्ट 5, सबसे पहले मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा हिंदी सेक्शन को, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था। ऑप्शन इसमें फर्स्ट क्वेश्चन था चौराहा में कौन सा समास है। चौराहा में बताना था आपने इनमें से कौन सा समास है, बहुव्रीहि, तत्पुरुष, अव्ययीभाव या फिर द्विगु समास। चौराहा में जो समास है वो है ऑप्शन डी द्विगु समास। नेक्स्ट क्वेश्चन था इसमें वर्णातीत, इसमें पूछा था कि वर्णातीत इसका मीनिंग क्या है, अतीत का वर्णन, ऑप्शन बी अच्छा वर्णन, छिपा वर्णन या फिर वर्णन से परे। इसमें राइट आंसर रहा ऑप्शन डी वर्णन से परे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन था आपके सामने क्वेश्चन नंबर 3, सत्य और अहिंसा का डैश संबंध है। सत्य और अहिंसा का संबंध इसमें आपने बताना था कि कैसा सत्य और अहिंसा का संबंध है। इसमें ऑप्शन सी सत्य और अहिंसा का घनिष्ठ संबंध है आपस में। अगला क्वेश्चन इसमें पूछा था इनमें से कौन सा विराम चिन्ह ऐसा है जो हिंदी में अंग्रेजी भाषा से नहीं लिया गया है, जिसको हिंदी भाषा में तो यूज़ किया जाता है लेकिन उसको हिंदी भाषा से नहीं लिया गया है। इसमें ऑप्शन जो डी ये रहता है, इसको हिंदी भाषा में तो उसका यूज़ किया जाता है लेकिन इसको इंग्लिश लैंग्वेज से नहीं लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, राम की गाय दूध देती है। इसमें आपने वाक्य बताना था कि कौन सा ये वाक्य है, राम की गाय दूध देती है। इसका जो राइट आंसर रहेगा ये एक सरल वाक्य है, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, थाली का बैंगन से क्या अभिप्राय है। थाली का बैंगन से आपसे पूछा था कि क्या इसके अभिप्राय है। इसका जो राइट आंसर था ऑप्शन ए सिद्धांतहीन व्यक्ति। सिद्धांतहीन व्यक्ति जो होते हैं उसका मीनिंग मीन्स की थाली का बैंगन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयत्न के आधार पर लॉ किस प्रकार की ध्वनि है? जो प्रयत्न के आधार पे बताना था लॉ जो है अक्षर किस प्रकार की ध्वनि है। इसमें पार्श्विक, उत्क्षिप्त, प्रकंपित, संघर्षहीन। इसमें जो लॉ ये ध्वनि है ऑप्शन ए पार्श्विक प्रकार की ध्वनि। नेक्स्ट क्वेश्चन संधि विच्छेद से था, इसमें पूछा था नि जमा विकार। इसमें जो एग्जैक्ट जो राइट आंसर इसका जो या फिर राइट आंसर या फिर राइट मीनिंग इसकी बनती है तो ऑप्शन सी, इसमें निर्विकार, नी जमा विकार का जो राइट आंसर बनता है ऑप्शन सी निर्विकार, संधि इसकी एग्जैक्ट यही रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें पूछा था अनुवाद में प्रयुक्त उपसर्ग है। उपसर्गों के बारे में आपने पढ़ा होता है, उपसर्ग क्या होते हैं। इसमें बताना था कि अनुवाद में उपसर्ग क्या है, तो उपसर्ग इसमें रहते हैं अनु। उपसर्ग मीन्स जो शब्द के पहले जो लगती है उसे उपसर्ग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर टेन, निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? निश्चयवाचक सर्वनाम के बारे में बताना था कि इन गिवन में से वह कौन सा शब्द है जो निश्चयवाचक सर्वनाम है। इसका जो राइट आंसर था ऑप्शन डी, यह, यह एक निश्चयवाचक सर्वनाम है। आगे जो क्वेश्चन मैथमेटिक्स के थे इनको ऑलरेडी दूसरे लेक्चर में डिस्कस कर लिया है। मैं आपको डायरेक्ट आ जाता हूँ जो साइंस सेक्शन से क्वेश्चन पूछे गए थे उनके बारे में। इसमें पूछा था क्वेश्चन नंबर 21 से 21 से साइंस के क्वेश्चन इसमें स्टार्ट हो जाते थे कि what is unit of acceleration, त्वरण की इकाई क्या है। फिजिक्स सेक्शन से ये क्वेश्चन थे, तो इसमें बतानी थी त्वरण की इकाई क्या है या फिर एक्सेलरेशन क्या होता है। इसमें जो राइट आंसर इसका रहना था option B, radian per second, option B इसमें बिल्कुल सही रहेगा। Next 22, what is the value of G, G का मान क्या है। जी का मान आपने इसमें बताना था। इसको कैलकुलेट करने के बाद जो जी का जो मान आता है वो रहता है option A six point six seven into ten raise to power minus eleven nanometre per nanometre per K G. Option A इसमें बिल्कुल सही रहेगा। Next question number 23, one horse power is equal to, एक अश्व शक्ति, एक अश्व शक्ति किसके बराबर होती है? अश्व शक्ति के बारे में बताना था कि किसके बराबर ये होती है। इसमें राइट आंसर रहेगा, आपको पता होगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन इसमें पूछा गया था, ऑप्शन सी सात सौ छियालीस वॉट के बराबर एक अश्व शक्ति या फिर हॉर्स पावर रहती है। Next question number 24, the image in a plane mirror, समतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है वो किस प्रकार का बनता है? दर्पण से रिलेटेड हमेशा क्वेश्चन रहता है, उसमें समतल दर्पण से संबंधित क्वेश्चन था कि समतल दर्पण में प्रतिबिंब कैसा रहता है। इसमें जो प्रतिबिंब बनता है option C, virtual and direct, आभासी और प्रत्यक्ष प्रकार का जो प्रतिबिंब इसमें रहता है, किसमें, जो प्लेन मिरर या फिर समतल दर्पण में। क्वेश्चन नंबर 25 इसमें पूछा गया था fuse wire is made up of, fuse की जो तार ये किस चीज़ से बनी होती है, फ्यूज़ की तार से संबंधित किस चीज़ से बनी होती है। क्वेश्चन नंबर 25 का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। ऑप्शन जो सी है लेड और टीन, लेड और टीन से मिलके ये जो फ्यूज़ की तार ये बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 26, which is use to exchange message at sea. कौन सा समुद्र में जो संदेशों का आदान प्रदान करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है। समुद्र में जब हम आदान प्रदान करते हैं सूचनाओं या फिर संदेशों का, तो इसको किस, किसे यूज़ किया जाता है वहाँ पे, इसमें वहाँ पे यूज़ किया जाता है मेसर। जो मेसर जो है, मेसर जो है इसका यूज़ वहाँ पे किया जाता है, option B. Next 27, what type of rays are X-rays. X-ray किस प्रकार की किरणें हैं। जो रेज होती है अभी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की होती है। इसमें था कि एक्सरे के बारे में कि एक्सरे किस प्रकार की किरणें होती है। इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, एक्सरे जो होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक या फिर विद्युत चुंबकीय किरणें रहती है। Question number 28, where is the value of gravitational acceleration G is maximum. गुरुत्वाकर्षण त्वरण का मान कहाँ, कहाँ जो जी का मान पूछा था कि सबसे अधिक कहाँ पे होता है, इक्वेटर पे, इक्वेटोरियल लाइन पे, पोल्स पे या फिर इनसाइड the earth. इसमें राइट आंसर रहेगा इसका ऑप्शन सी, पोल्स पे जो ग्रेविटेशनल या फिर जी का मान सबसे अधिक माना जाता है। Question number 29, chemistry section से ये क्वेश्चन थे। इसमें सबसे पहले पूछा गया था कि निम्नलिखित में से 20 न्यूट्रॉन व 18 इलेक्ट्रॉन वाला कण कौन सा है। Which of the following is a particle with 20 neutrons and 18 electrons. इसमें बताना था कि कौन सा ऐसा जो एलिमेंट है जिसके 20 न्यूट्रॉन थे, 20 न्यूट्रॉन है या फिर 18 इलेक्ट्रॉन है। इसमें आप देखने के बाद इसका जो राइट आंसर आपने लगाना था ऑप्शन बी। इसमें जो 18 परमाणु संख्या, 38 इसमें द्रव्यमान, 18 एटॉमिक नंबर जिसका है और 38 मास नंबर। जेड को लिया जाता है एटॉमिक नंबर, ए इसको मास नंबर लिया जाता है। नेक्स्ट जो इसमें क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर 30, इसमें राइट आंसर जो क्वेश्चन नंबर थर्टी इसमें पूछा गया था, कार्बन यौगिक विद्युत के कुचालक होते हैं, क्योंकि जो carbon compound are poor conductor of electricity, carbon के जितने भी कंपाउंड पुअर कंडक्टर क्यों होते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, इसमें आपने बताना था कि ऐसा क्यों होता है। इसका जो राइट आंसर रहेगा, इसका जो रीज़न रहता है option A, they do not give ions in solution, वे विलयन में आयन नहीं देते हैं, इसलिए जो सभी कार्बन कंपाउंड पुअर कंडक्टर रहते हैं इलेक्ट्रिसिटी के, ऑप्शन ए इसका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, शाक सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस प्रकार की अभिक्रिया है? कि what type of reaction is the decomposition of vegetables and vegetable into compost, कौन सी जो इसमें आपने रिएक्शन बतानी थी। सो ये होते हैं, इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, ऊष्माक्षेपी, एक्सोथर्मिक इसमें रिएक्शन रहती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सा बुझा हुआ चूना है? जो स्लेक्ड लाइम के बारे में जो उसका फॉर्मूला आपने बताना था कि कौन सा इसमें स्लेक्ड लाइम का एग्जैक्ट फॉर्मूला रहता है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा C A O O H two, option B इसका सही रहना था। नेक्स्ट, टांका लगाने का जो तार होता है सोल्डर वायर, ये किस धातु से बनाया जाता है? आपसे जो मिश्रण के बारे में कई बार क्वेश्चन रहता है कि ये जो मिश्रण है किस किस के बीच से बना है, तो यहीं पे आपसे क्वेश्चन पूछा था सोल्डर वायर के बारे में, ये जो सोल्डर वायर या फिर टांका लगाने वाले तार किस चीज़ का मिश्रण रहता है। इसका जो राइट आंसर है ये एस एन और लेड का जो इस मिश्रण रहता है। नेक्स्ट, सोलर सेल में उपयोग किए जाने वाले पदार्थ में होता है। The metal जो यूज़ की जाती है सोलर सेल में वह कौन सी होती है? इसमें आपको पता है सोलर का यूज़ प्रेजेंट टाइम में बहुत किया जा रहा है, तो आपको पता होना चाहिए कि इसमें कौन सा जो मेटल मटेरियल इसमें यूज़ किया जाता है। इसमें यूज़ किया जाता है ऑप्शन बी सिलिकॉन। सिलिकॉन का यूज़ बहुत किया जाता है सोलर सेल्स में। नेक्स्ट थर्टी फाइव में पूछा गया था एवोगैड्रो संख्या या फिर जो एन एवोगैड्रो नंबर कितना रहता है। इसमें राइट आंसर रहेगा ऑप्शन वी। कैलकुलेट भी कर सकते थे आप, या फिर एग्जैक्ट भी आप इसको याद कर सकते थे, six point zero, six point zero two three into ten raise power twenty three, यहाँ ये ten raise power twenty three रहेगा। नेक्स्ट थर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक बहुलक है? Which of the following is a natural polymer. Polymer से संबंधित भी क्वेश्चन एग्जाम में बहुत से पूछे जा सकते हैं, इसलिए पॉलीमर्स का जो टॉपिक रहता है वो भी आप क्लियर कर सकते हैं। आपने बताना था कि कौन सा इसमें प्राकृतिक पॉलीमर है। इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी। रबर की मैं बात करूं तो ये एक एक नेचुरल पॉलीमर के रूप में इसको जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे जो बायोलॉजी सेक्शन से पूछे गए थे, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, इसमें पूछा था penicillin is extracted from, penicillin किससे निकाला जाता है? पेंसिलिन के बारे में तो पूछा था, पेंसिलिन का जो किससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है, ये एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं कवकों से, या it means कि फंगस से ये निकाले जाते हैं। Thirty eight, which among the following helps in circulation of blood, निम्नलिखित में से कौन रक्त परिसंचरण में मदद करता है? गिवन ऑप्शन में से आपने बताने थे कि वह कौन सा, कौन ऐसा चीज़ है जो सर्कुलेशन, परिसंचरण जो रक्त का होता है उसमें हेल्प करता है। इसमें रहता है ऑप्शन डी, लिम्फोसाइट जो होते हैं ये हेल्प करते हैं सर्कुलेशन ऑफ ब्लड के लिए, रक्त के परिसंचरण के लिए। Next thirty nine, which wood which wood will become useless soon after exposing in the open air, कौन सी लकड़ी खुली हवा में उजागर करने के बाद जल्द ही बेकार हो जाती है? इनमें से आपने बताना था ऐसी कौन सी लकड़ी है जो जिसको खुली हवा में छोड़ दिया जाए तो जल्द ही वो बेकार हो जाती है। इसमें राइट आंसर ले सकते थे इसका ऑप्शन सी बेटवुड। अगला क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधों में पानी और कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ाता है? Which among the following elements increase the absorption of water and calcium in plants, आपने उस एलिमेंट के बारे में बताना था। इसका जो राइट आंसर था वो एलिमेंट है ऑप्शन बी बोरोन। बोरोन ही वो ऐसा तत्व है जो पौधों में पानी और कैल्शियम के अवशोषण को बढ़ा देता है। Next, pituitary gland is located in, जो पिट्यूटरी ग्रंथि होती है इसके बारे में पूछा था कि कहाँ पे है, स्थित है। ये स्थित होती है ब्रेन में। पिट्यूटरी ग्लैंड या फिर पीयूष ग्रंथि भी इसको कहा जाता है, इसी को कहा जाता है मास्टर ग्लैंड। पीयूष ग्रंथि को ही कहा जाता है मास्टर ग्रंथि। ये लोकेटेड होती है हमारे ब्रेन के अंदर। Next forty two, in the eye colour vision is affected by the presence of, आंखों में, आंखों के रंग में दृष्टि किसकी उपस्थिति से प्रभावित हो जाती है या फिर होती है? कौन सा वो है जिसकी उपस्थिति से जो रंग आंखों के रंग में प्रभावित रह जाती है? वो होते हैं कॉन सेल। आंखों में जो प्रेजेंट कॉन सेल रहते हैं इसकी वजह से जो आंखें रंग के जो दृष्टि उसमें प्रभावित रह जाती है। ऑप्शन डी इसमें सही रहेगा। Forty three, the age of trees is determined by its, पेड़ों की आयु इसके द्वारा निर्धारित की जाती है। किसी भी पेड़ की जो आप, जब आप उसकी आयु को निर्धारण करना चाहें तो सबसे पहले तो आपको उसमें जो ग्रोथ रिंग्स जो होती है, विकास के छल्ले, उसी के बेसिस पे ही जो ट्रीज, पेड़ों की एज का पता लगाया जा सकता है। ऑप्शन सी इसमें सही रहेगा। Forty four, which of the following is known as vitamin B one, निम्न में से किसे विटामिन बी वन के नाम से जाना जाता है? साइंटिफिक नेम या फिर केमिकल नेम आपने बताना था विटामिन बी वन का। ये होता है option B thiamine. Thiamine chemical name है विटामिन बी वन का।
Next question number 45, the element which is the most abundant in the human bodies. मानव शरीर में सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है। गिवन ऑप्शन में से आपने बताना था कि हमारे जो शरीर में पाए जाने वाला सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में कौन सा ऐसा तत्व है, वो है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा पाई जाते हैं हमारे ह्यूमन बॉडी में, option A. Next 46, clove the commonly used spices is obtained from the. लौंग का आमतौर पर इस्तेमाल किए जाने वाला जो मसाला है, इसमें पूछा था कि जो लौंग हम आमतौर पर काफ़ी यूज़ करते हैं, इसको जो पेड़ का जो किस भाग से इसको निकाला जाता है, क्या इसको फल से निकाला जाता है या फिर तने से, जड़ से या फिर फूल की कलियों से। जो लौंग को मेनली इसको ऑब्टेन किया जाता है फ्लावर बड से, फूलों की जो कलियां होती है, ऑप्शन डी, इससे इसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है। Next, carbohydrate is stored in the body as. शरीर में कार्बोहाइड्रेट का संचय किस प्रकार से होता है, कहाँ पे होता है, ये होता है ग्लाइकोजन के फॉर्म में। सो ऑप्शन सी इसमें सही रहना था। Next, study of field crop is called. खेतों की फसल के अध्ययन को कहते हैं। जो फील्ड क्रॉप की जो स्टडी होती है इसे कहा जाता है agronomy. Option B, option B इसमें बिल्कुल सही रहेगा, agronomy. Next 49, cancer is a disease where we find uncontrolled. Cancer बोला जा रहा है कि एक बीमारी है जहां हमें अनियंत्रित पाए जाते हैं, पाते हैं। जो अगर किसी को कैंसर हो जाता है तो उसमें हम देखते हैं जो अनकंट्रोल्ड सेल डिवीज़न इसमें रह जाती है, फिर अनकंट्रोल्ड जो कोशिका का विभाजन इसमें देखा जाता है। ऑप्शन ए सही रहेगा इसका। 50, where is the least biodiversity found. आपने बतानी थी इन गिवन ऑप्शन में कि सबसे कम जो जैव विविधता कहाँ पे पाई जाती है। इसमें ऑप्शन डी, जितने भी हमारे पोलर या फिर ध्रुवीय प्रदेश हैं वहाँ पे सबसे कम जो जैव विविधता पाई जाती है। अगर विषुवतीय जो विषुवत या फिर इक्वेटोरियल रीजन की मैं बात करूँ तो सबसे अधिक यहाँ पे पाई जाती है जैव विविधता। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहना था ऑप्शन डी, यहाँ पे सबसे कम जो जैव विविधता पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये इकोलॉजी या एनवायरनमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन थे। अब what is the local biodiversity called, स्थानीय जैव विविधता को क्या कहते हैं। अगर इकोलॉजी से संबंधित आपने जो बायोडाइवर्सिटी इसको पढ़ा होगा, जो लोकल जो स्थानीय जैव विविधता है इसको कहा जाता है beta biodiversity, alpha diversity, beta diversity, gamma diversity. इसको आपने अपना क्लियर कर लेना है क्योंकि क्वेश्चन पूछा जा सकता है आगे भी। 52, IUCN In which field is attached. जो आईयूसीएन के बारे में पूछा था कि ये किस क्षेत्र में मीन्स जो संलग्न संगठन है, इसका जो मेन काम रहता है वाइल्ड कंजर्वेशन से रिलेटेड, ऑप्शन बी इसमें सही रहेगा इसका wild conservation. Next, what happens to energy in an ecosystem. जो पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का क्या होता है, ऊर्जा से संबंधित इसमें था कि जो पारिस्थितिक तंत्र है इसमें एनर्जी का क्या होता है। आपको पता है जैसे ही इसमें ऊर्जा को देखा जाए तो एक, एक स्थान से दूसरे स्थान में चलती है, it means कि इसका ट्रांसफ़र किया जाता है, ये ट्रांसफ़र हो जाती है एक बॉडी से दूसरी बॉडी में, मीन्स रूपांतरण। ऑप्शन ए इसमें सही रहेगा। 54, what are plants that grow in alkaline soil called. कि क्षारीय मिट्टी में उगने वाले पौधों को क्या कहते हैं या फिर क्या कहलाते हैं। जहाँ पे जो अल्कलाइन सॉइल, साल्ट की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, ऐसे क्षेत्रों में उगे हुए पौधों को क्या कहा जाता है, इन्हें कहा जाता है हेलोफाइट। ऑप्शन डी, ऐसे जो साल्टी क्षेत्र में जो भी पौधे उगते हैं उसे हेलोफाइट्स के नाम से जाना जाता है। Next 55, what are the dense evergreen forest of the Western Ghat called. पश्चिम घाट के जो सघन सदाबहार वनों को क्या कहा जाता है। जो, जो भी वेस्टर्न घाट में सम, जो संबंधित जो भी डेंस एवरग्रीन फॉरेस्ट है उसे कहा जाता है शोला। ऑप्शन बी इसमें रहेगा बिल्कुल सही, शोला के नाम से इसको जाना जाता है। Next 56, which of the following is an independent nitrogen fixation bacterium present in the soil. कौन सा मृदा में उपस्थित रहने वाला स्वतंत्र नाइट्रोजन यौगिकीकरण करने वाला बैक्टीरिया है। इसमें देखें तो बैक्टीरिया की मैं बात करूं तो ऑप्शन ए इसमें बिल्कुल सही रहेगा, जो एजोबैक्टर होता है, ऑप्शन ए एजोबैक्टर जो रहता है ये स्वतंत्र नाइट्रोजन यौगिकीकरण मीन्स नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करता है क्योंकि एक बैक्टीरिया है। Next 57, where in India is a combination of mangrove forest, evergreen forest, deciduous forest. आपने भारत में बताना था कौन सी ऐसी वो जगह है जहाँ पे आपको मैंग्रोव वन, जो सदापर्णी वन और पर्णपाती वनों का संयोजन, सभी प्रकार के वन आपको देखने को मिलेंगे वहाँ पे। ये जो ऐसा क्षेत्र है भारत का, ये आता है अंडमान और निकोबार आइलैंड में, यहीं पे इन सभी प्रकार की जो वेजिटेशन को देखा जा सकता है। नेक्स्ट, वन महोत्सव इंक्लूड्स, वन महोत्सव में शामिल होते हैं, वन महोत्सव से संबंधित इसमें क्या-क्या शामिल होते हैं, तो इसमें राइट आंसर रहेगा एक तो ये प्लांटिंग जो एंड प्रोटेक्टिंग द ट्रीज, पेड़ लगाने और उसकी रक्षा करने, साथ में ही destruction of trees should be curtailed, जो विनाश होता है उसको कम करना, या फिर restoration of the green cover, हरित आवरण की बहाली। इसमें सभी जो ऑप्शन इसमें सही लग रहे हैं, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा option D, all of the above.
इसमें अगर जो वन महोत्सव सप्ताह की मैं बात करूं तो ये एक से सात जुलाई के बीच में मनाया जाता है। 59 world water day is celebrated. विश्व जल दिवस मनाया जाता है। विश्व जल दिवस इसमें देखा जाए तो विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को वर्ल्ड वाटर डे के रूप में। Next question, Minamata is a disease caused by water pollution due to presence of. Minamata एक रोग है जो जल में किसके प्रदूषण के कारण होता है। मीनामाटा डिजीज से संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछा था कि अगर जल में मरकरी की, अगर जल जो आपका जो वाटर होता है उसमें मरकरी की अगर मात्रा बढ़ जाती है तो आपको ये बीमारी हो जाती है मीनामाटा। मीनामाटा की बात की जाए तो मीनामाटा संबंधित एक शहर है जापान से, वहीं पे से इसका नाम जो लिया गया है मीनामाटा डिजीज़। मरकरी की अगर मात्रा पानी में ज़्यादा हो जाती है तो इसमें ये डिजीज़ पाई जाती है। Next, when did Bhopal tragedy take place. Bhopal जो गैस त्रासदी हुई थी, ये पूछा गया था कि वो कब ये त्रासदी हुई थी। ये त्रासदी हुई है 1984 में। इसी में अगर पूछा जाए तो कौन सी वो गैस थी, वो गैस थी methyl isocyanate. Isocyanate M I C जो गैस थी वो यहाँ पे रिलीज़ हुई थी। तो 1984 की ये दुर्घटना है। नेक्स्ट आगे क्वेश्चन पूछा था, the air prevention and control of pollution act was enacted in the year. वायु प्रदूषण की रोकथाम और नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष में अधि-, अधिनियमित किया गया था? Air pollution prevention act control के बारे में पूछा गया था। ये है 1981 से संबंधित, जो ऑप्शन ए इसमें बिल्कुल सही रहना था। ये क्वेश्चन थे अभी तक मैंने आपके साथ डिस्कस किए। इसमें फिजिक्स के हमने देखे, केमिस्ट्री के देखे, बायोलॉजी के और इकोलॉजी एनवायरनमेंट, कुल मिला के इसमें जो 40 टू 42 क्वेश्चन को हमने इसमें डिस्कस किया एनवायरनमेंट और साइंस सेक्शन से। अब आगे जो इंग्लिश सेक्शन को भी ऑलरेडी दूसरी वीडियो में डिस्कस किया गया है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं, अपना जो स्कोर हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। अब मैं डायरेक्ट आ जाता हूँ जनरल स्टडीज़, जो जीके पोर्शन था ये हमने इसमें रखा था क्वेश्चन नंबर 73 से क्वेश्चन नंबर 85 के बीच में। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन हमने इसमें रखा था, which Himachali won Victoria Cross during the first world war, कि फर्स्ट जो प्रथम विश्व युद्ध जो हुआ था उसमें कौन सा वह हिमाचली थे जिसको मिला है विक्टोरिया क्रॉस। विक्टोरिया क्रॉस मिला है ऑप्शन बी जमादार लाला राम को ये जो विक्टोरिया क्रॉस मिला है ड्यूरिंग फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय में।
अगला क्वेश्चन इसमें हमने लिया था, in which district of Himachal Pradesh is Darang Ghati wildlife sanctuary. Darang Ghati जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पूछा था कि किस जिले से संबंधित है ये, ये संबंधित है ऑप्शन सी जिला शिमला से। जिला शिमला के रामपुर क्षेत्र में ये जो Darang Ghati wildlife sanctuary located है, मस्क डियर के लिए बहुत ही फेमस ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी रहती है और बुशहर के राजाओं के लिए जो हंटिंग का भी काफ़ी अच्छा प्लेस ये माना जाता था। सो ऑप्शन सी इसमें सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा था, forest in Himachal Pradesh cover an area of dash square kilometre of total geographical area of Himachal of the state. कि प्रदेश में वनों का कुल कितना क्षेत्रफल है? वनों का क्षेत्रफल आपने बताना था भारत हिमाचल प्रदेश के कुल क्षेत्रफल में से। हिमाचल प्रदेश का जो कुल क्षेत्रफल है पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर स्क्वायर किलोमीटर, इसमें से आपने बताना था कि वनों का कितना क्षेत्रफल है। इसमें ऑप्शन सी एट प्रेजेंट में हिमाचल प्रदेश में जो वनों का क्षेत्र है सैंतीस हज़ार नौ सौ अड़तालीस स्क्वायर किलोमीटर, ऑफिशियल जो इकोनॉमिक सर्वे के अकॉर्डिंग ही ये आंकड़े आपके सामने रखे गए हैं। सो ऑप्शन सी इसमें बिल्कुल सही रहना था। 76, Simlipal national park is located in which state? Simlipal राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? आपके सामने कुछ गिवन ऑप्शन रखे गए थे लाइक जम्मू एंड कश्मीर, मध्य प्रदेश, राजस्थान या फिर नन ऑफ the above. इसमें राइट आंसर रहना था option D none of the above, क्योंकि जो सिमलीवारा नेशनल पार्क ये लोकेटेड है सिरमौर जिला हिमाचल प्रदेश में। इसी नेशनल पार्क को कहा जाता है कर्नल, इसी नेशनल पार्क को कहा जाता है कर्नल शेरजंग, शेरजंग या फिर इस प्रकार से कुछ इसका नाम कहा भी जाता है। तो सिमलीवारा नेशनल पार्क लोकेटेड है हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश पांच नेशनल पार्क में से एक है ये जिला सिरमौर में, और हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा नेशनल पार्क भी इसको माना जाता है। Next, when was the GST system of taxation implemented in India? Bharat में कराधान की जीएसटी प्रणाली कब लागू की थी? जीएसटी से संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, गुड्स एंड सर्विस टैक्स की इसको कब लागू किया गया था? इसे लागू जो किया गया था ऑप्शन सी 1 जुलाई 2017 को जीएसटी को लागू किया गया था। Next, what is the Vedic name of river Yamuna? Yamuna नदी का वैदिक नाम क्या है? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन इसमें रहा था। यमुना का जो वैदिक नेम रहता है Kalindi, option D. Next 79, what is the tenure of Rajya Sabha MP? Rajya Sabha सांसद का जो कार्यकाल कितना होता है? राज्यसभा के कार्यकाल से संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, राज्यसभा के जो एमपी का कार्यकाल रहता है छः वर्ष, ऑप्शन सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन 80 पूछा गया था ATM stands for. ATM की आपने फुल फॉर्म इसमें बतानी थी। फुल फॉर्म से संबंधित भी क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं आपके अपकमिंग जो एग्जाम है। एटीएम की जो फुल फॉर्म रहती है automated teller machine, option B इसमें इसका सही रहेगा। Next 81, how many times a person can be elected as a president of India. एक व्यक्ति को कितनी बार भारत के राष्ट्रपति के रूप में चुना जा सकता है? दो बार, तीन बार, एक बार या फिर कोई भी लिमिट इसमें नहीं रखी गई है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, इनमें भारत के राष्ट्रपति से संबंधित कोई भी लिमिट नहीं रखी गई है। भारत का राष्ट्रपति कितने भी टर्म में बन सकता है। 82, how many union territories are there in India. Present time में पूछा था कि कितनी टेर-, जो यूनियन टेरिटरीज आपके पास है। सो एट प्रेजेंट में हिमा-, जो भारत के पास जो कुल यूनियन टेरिटरी की संख्या है आठ, अट्ठाईस टोटल हमारे पास राज्य हैं। इसमें से आठ अट्ठाईस पूरे के कंप्लीट राज्य हैं और उसके साथ ही हमारे पास आठ ऐसी जो है केंद्र शासित प्रदेश। सो इसमें ऑप्शन सी बिल्कुल सही रहना था। Next, when was the Muslim League established. Muslim League की स्थापना कब हुई थी? मुस्लिम लीग की स्थापना सिंपल है, इसमें ऑप्शन सी 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन था इकोनॉमी से संबंधित, सिंपल कि भारत की जो इकोनॉमी या फिर भारत की अर्थव्यवस्था किस प्रकार की है, क्या भारत की अर्थव्यवस्था कैपिटलिस्ट या फिर पूंजीवादी है? ऑप्शन बी पूछा था मिक्स है या फिर सोशलिस्ट है। इसमें सिंपल जो राइट आंसर रहेगा भारत की जो अर्थव्यवस्था है मिक्स्ड, मिश्रित श्रेणी की। नेक्स्ट लास्ट जो क्वेश्चन इसमें पूछा था कि Chabahar port is located in which country. Chabahar port के बारे में काफ़ी न्यूज़ में रहता है। चाबहार पोर्ट है भारत और ईरान के मध्य, ईरान में इस पोर्ट को बनाया जा रहा है, तो ऑप्शन डी इसमें सही रहेगा। भारत और ईरान, भारत इसको बना रहा है ईरान में, सो ऑप्शन डी ईरान इसका सही रहना था। ये थे कुछ क्वेश्चन मॉक टेस्ट 5 के जो पायोनियर क्लासेस द्वारा आयोजित किए गए हैं। अभी अपकमिंग आने वाले समय में और ऐसे टेस्ट का आयोजन किया जाएगा। अगर आप इस टेस्ट की पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, गिवन नंबर पे आपको जो पीडीएफ मिल जाएगी। अगर आप ऑफलाइन कोचिंग के लिए ThePioneerClasses से संबंध के से इनसे मिल जुड़ना चाहते हैं तो भी आप दिए गए इन जो एड्रेस और नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। अपनी जो, जो भी तैयारी आपकी रहती है, जैसे लाइक इसमें आप फॉरेस्ट गार्ड हो गया, अपकमिंग आने वाला जो HP police constable, allied services, नायब तहसीलदार या फिर सब इंस्पेक्टर, सभी प्रकार की जो ऑफलाइन कोचिंग आपको ThePioneerClasses Kullu में ये स्थित है, वहाँ पे आपको प्रोवाइड की जाएगी। आप इन गिवन गिवन नंबर पे कांटेक्ट करके अपने आप को जोड़ सकते हैं ThePioneerClasses से। इसके साथ ही अगर चैनल को भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अगर ये लेक्चर या फिर हमारे द्वारा पहुंचाई गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो ज़रूर इस लेक्चर को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, ताकि सब तक इस प्रकार की जो वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन, क्या पता एक क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन आपको इससे ही मिल जाए, तो, तो जल्दी से इस लेक्चर को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में जो नए टेस्ट सीरीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें। नमस्कार।